होईसल सामराज्य जिन्होंने दस्वी और चौत्वी शताप्ती के बीच करनाटक के एक बड़ी हिस्सी पर शाशन किया था उनकी द्वारा निर्मित 92 दौर्च में से तीन मंदरों को युनेस्को द्वार विश्वधरोहर स्थल गुशक क्या गया है कहा जाता है कि इन मंदरों का निर्मान लगभग 900 साल पहले हुआ था राजा विश्णु वर्धन ने हलेबिड में हो इस लेश्वर मंदर का निर्मान करवाया था इस मंदर में दो विशाल श्रवलिंगों के साथ साथ हाथियों की 1248 छूटी मूर्टियां मौजूद है श्रवलिंग के सामने नंदी की एक विशाल मूर्टिय स्थापत है जिसे बड़ी ही खुपसूर्टी से पत्थर पर उकेरा गया है मंदर में कोल 108 स्तंप है इस मंदर से लगभक 17 किलोमीटर दूर चन्न केशव मंदर है जहां भगवान विश्णू की पूजा की जाती है इस मंदर का पुनद नर्माण विजयनगर की राजा कृष्ण देव राय ने कराया था हलेबिच में होईसलेश्वर मंदर और बेलूर में चेनाकेशव मंदर में बड़ी संख्या में परिटक आते है इस शांदार विरासत को देखने आए लोगों का क्या कहना है सुनिए एक्सपिरियन्स तो बढ़िया था जैसे इसका आर्केटेक वगरा है और अगर हजार साल से इतना अच्छा आर्केटेक अभी रिप्रेजेंट कर रहा है वो इससे पहले जो इसका कलर फ्रेम साओ जो भी होगा वो एमेजिंग होगा और अभी अगर इसको योनिस को डिकलेर किया है कुछ भी तो यह आटोमेटिकल डेवलोप हो जाएगा और आर्केटेक इस साइड में जो तुटा फुटा पीसेस पढ़ा है किसी किसी टेंपल का रिमेंस पढ़ा है एटलिस्ट इसका तो वो हाल नहीं होगा और प्रेजर्व करने लाइक बहुत पीसेस है जैसे अभी भी छोटा छोटा जो आर्केटेक को तूट रखा है उसको रेकवर कर सकते हैं और मेंटिन कर सकता है अभी का मंदिर और यह पुराना मंदिर में कंपर करी नहीं सकते हो क्योंकि यह आर्केटेक अभी कोई बना नहीं सकता है अगर बना भी लेगा तो इतना दिन टिके गाने आप रोडस बनाते हैं चार दिन ने इक टिकता है ये इतना बड़ा मंदिर और पत्थर का पूरा है वाकिंग है तो ये बन नहीं सकता है तो इसको प्रिजर्वी कर सकते है बहुती सुंदर अर अंदर जाके इतनी शान्ती का अनुभा हुआ और इतना साफ सुत्रा और पीस्फुल मंदिर है कि लग रहा था थोड़ी देर वहां बैटके और मूर्ती और उसकी जो काविंग और वो सब है उसको देखते ही रहें तो बहुत ही अच्छा मंदिर और बहुत वेल मिन्टें इवन बाहर का प्रिमाइस भी इतना अच्छा मिन्टेंड है कि देखके बहुत अच्छा लगा कि इतना साफ सुत्रा और बहुत अच्छा मिन्टेंड है आपको बताते चलें कि होईसल मंदर 2014 से युनेसको की संभावत सूची में थे जन्वरी 2022 में इस मंदर समू को वर्ष 2022-23 के लिए भारत की ओर से विश्वधरोहर स्थल में शामल करने के वास्ते नामित किया गया था